आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello dear student, इस क्वेश्चन में बोला गया है कि यहाँ पे हमारा एक नॉन यूनिफॉर्म या हम बोल सकते हैं एक नॉन कंडक्टिंग स्फीयर है जो कि हमारा यूनिफॉर्मली चार्ज है और आर रेडियस का है, तो उस केस में हमें फील्ड का वेरिएशन बताना है। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं कि सपोज पॉजिटिव चार्ज है, नेगेटिव भी हो सकता है, तो उस केस में फील्ड किस तरह से वेरी करेगा। तो इनसाइड अगर हम फील्ड की बात करें, जब डिस्टेंस जो होता है वो आर से कम होता है, इनसाइड जो फील्ड होता है one by four pi epsilon naught Q into X upon R cube, मतलब यहाँ पे हम देख सकते हैं इनसाइड जो फील्ड होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है डिस्टेंस के। और आउटसाइड की अगर हम बात करते हैं तो फोर फील्ड का जो फॉर्मूला होता है one by four pi epsilon naught Q upon small R square, that means के डिस्टेंस के स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। सो इस अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे ऑप्शंस को मैच करते हैं तो ऑप्शन फर्स्ट हमारा मैच करता है and it is the correct answer. I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा। फोर्थ ऑप्शन जो है हमारा ये मैच नहीं करेगा बिकॉज ये जो टॉप पे जो मैक्सिमम फील्ड है वो small R it is equals to capital R वाली कंडीशन नहीं है। मैक्सिमम जो फील्ड होता है वो सरफेस पे होता है। So that's why option one is the correct answer. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।